Hello दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड आदाब। मैं हूं आपका दोस्त raja awasthi. दोस्तों कई बार ऐसा सिचुएशन आता है कि जैसे यहाँ आप देख सकते हैं कि मेरे हाथ में एक राउंड हेड फ्लैश है और इस कंडीशन में आपको इस फ्लैश में अगर आपको इस सॉफ्ट बॉक्स नहीं लगाना चाहते हैं तो आपको कुछ ऐसी एसेसरीज चाहिए होती है जो इसके लाइट को सॉफ्ट भी कर दे, डिफ्यूज भी कर दे और डायरेक्शनल भी कर दे। तो दोस्तों आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ इसके लिए एक ऐसा किट जो कि आपको बहुत काम कर दे सकता है। अब यदि आपके पास ट्राइपो का ये F one two fifty flash हो या फिर कोई भी राउंड हेड फ्लैश हो, उसमें ये एसेसरीज एग्जैक्ट काम करने वाली है। दोस्तों ये है डिजिटेक का D F B zero zero three और ये एक कमाल की एसेसरीज है जिसे आप यूज कर सकते हैं अपने किसी भी राउंड हेड फ्लैश में। आइए फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं एंड चेक करते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं। तो दोस्तों यदि आप इसको ओपन करते हैं, सिंपल ये इस तरीके के एक बॉक्स में आता है और बॉक्स को जैसे आप ओपन करेंगे तो बॉक्स के अंदर आपको इस तरीके का एक बॉक्स प्रॉपर और दिखाई देता है। अगर मैं इस बॉक्स की बात करूं तो काफी अच्छी क्वालिटी का ये बॉक्स है यहाँ पे, जिसे आप अपने कैमरे के बैग में इजिली लेकर के जा सकते हैं। दोस्तों इसे आप ओपन करेंगे तो इसकी सारी एसेसरीज जो है वो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलती है। मैं वन बाय वन आपको एसेसरीज जो है दिखाता हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपको मिलता है यहाँ पे एक बाउंस कार्ड। तो ये जो बाउंस कार्ड है इसे आप अपने फ्लैश में यूज कर सकते हैं इस तरीके से लगा के। फिलहाल मैं इसे यूज नहीं कर रहा हूं, लेकिन इस बाउंस कार्ड का आप यूज कर सकते हैं। ये बाउंस कार्ड सिंपली नॉर्मल तरीके से जैसे फ्लैश में हम बाउंस करते हैं उसके लिए होता है। इसके अलावा आपको मिलते हैं यहाँ पे कुछ जेल्स। तो ये जो जेल्स हैं इससे आप अपने फोटो में जो टेम्परेचर होते हैं उसको आप चेंज कर सकते हैं। इसको कैसे यूज करना मैं आपको दिखाऊंगा। तो फिलहाल ये कुछ जेल्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं, green, blue and orange colour के। और इसके अलावा आपको यहाँ पे मिलता है ये एक डिफ्यूजर। तो ये डिफ्यूजर दोस्तों बहुत काम का है। तो दोस्तों यदि इस लाइट को मैं ऑन करके इस तरीके से फायर करता हूं तो आप देखते हैं कि इससे बहुत ही हार्ड लाइट प्रोड्यूस होती है। जबकि अगर मैं इसमें ये एक छोटा सा डिफ्यूजर ऐड कर देता हूं जो कि मैग्नेटिक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि इसमें जो डिफ्यूजर आता है वो मैग्नेटिक आता है और जो भी आप राउंड हेड का फ्लैश लेते हैं वो भी ऑलरेडी मैग्नेटिक ही होता है। तो यहाँ पे इसे मुझे लगाने के लिए सिंपल इसको इस तरीके से रख देना है और ये इस तरीके से लग जाता है। और अब अगर मैं इससे लाइट को देता हूँ तो ये लाइट जो है बिल्कुल सॉफ्ट लाइट आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। तो दोस्तों ये इसका कमाल है, यानी कि आप लाइट को सडनली सॉफ्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको लाइट को और डिफ्यूज करना है तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट एसेसरीज आपको मिलती है। बाय वन आपको सारी एसेसरीज दिखाता हूँ। ये है इसका बांडोर आपको मिल जाता है और ये बांडोर आपको कैसे यूज करना है ये भी बता रहा हूँ। इस बांडोर के अलावा दोस्तों यहाँ पे ये एक मैग्नेटिक रिंग आपको मिलता है, इसे आप लगा के कोई भी इस तरीके के रिंग को यूज कर सकते हैं या इसको डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं। एंड दोस्तों यहाँ पे इसके अलावा आपको मिलता है ये एक डिफ्यूजर और यहाँ पे आपको मिलता है ग्रीड। दोस्तों ग्रीड बहुत काम का होता है। अब देखिए मैं इसको किस तरीके से लगाता हूँ। सपोज मैं चाहता हूँ सबसे पहले लाइट को डिफ्यूज करना है तो मैं इसमें एक डिफ्यूजर मैंने लगा दिया। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे डिफ्यूजर लगा दिया। डिफ्यूजर लगाने के बाद दोस्तों मुझे लगता है कि ये जो लाइट है इसको थोड़ा सा डायरेक्शनल देना है, यानी कि लाइट फैल के नहीं जानी चाहिए, ग्रीड वाइज जानी चाहिए। तो ये ग्रीड भी इसके ऊपर मैं लगा सकता हूँ। इस ग्रीड के बाद अब अगर मुझे लगता है कि लाइट को मुझे और ज्यादा डायरेक्शनल देना है तो ये बांडोर लगा सकता हूँ। आप देख सकते हैं इसमें जैसे ही बांडोर लगता है तो लाइट को मैं जिस डायरेक्शन पे देना चाहूँ उस डायरेक्शन पे इस लाइट को मैं इस तरीके से दे सकता हूँ। ये देखिए, ठीक है, ये बहुत काम की एसेसरीज दोस्तों। यदि आपके पास एक राउंड हेड फ्लैश है तो जिसे आप वेडिंग में, प्री वेडिंग में और साथ ही साथ फैशन फोटोज में भी बहुत कमाल से यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा एक और एसेसरी है जो इसमें मुझे काफी काम की लगती है और वो है इसका स्नूट। ये दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है एक स्नूट। तो ये जो स्नूट है इसे सिंपली आप इस तरीके से लगा सकते हैं अपने राउंड हेड फ्लैश। मैग्नेट की जरूरत नहीं है, ये इस तरीके से एक ऐप के जैसा इसके ऊपर लग जाता है और इसके थ्रू जब आप लाइट शेयर करते हैं तो आपकी लाइट जो है बिल्कुल स्नूट के जैसे जाती है, परफेक्ट ही जगह जाती है जहां पे आप लाइट को भेजना चाहते हैं। मैं एक बार ट्राई करता हूं कि यदि मैं ये वाली एसेसरीज लगाता हूं, सपोज मैंने ये अभी तक चेक नहीं किया, लेकिन यदि मैं इस एसेसरीज को लगाऊं, यानी मैं लाइट को थोड़ा सा डिफ्यूज करना चाहूँ, तो लाइट डिफ्यूज भी हो गई और इसके ऊपर क्या स्नूट लगता है मैं एक बार चेक करता हूँ। तो जी हाँ, इसके ऊपर भी स्नूट लग जाता है। तो यदि आप लाइट को डिफ्यूज करके चाहते हैं कि आप बिल्कुल डायरेक्शनल उसको दें तो भी आप एसेसरीज के थ्रू कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं डिजिटेक के D F B zero zero three इस किट के अंदर क्या क्या चीज है। दोस्तों जैसे ही आप इस किट को ओपन करते हैं सबसे पहले आपको मिलता है फोर विंग रिफ्लेक्टर, जो कि बहुत कमाल का है। इससे आप लाइट को डायरेक्शनल अप्रोच दे सकते हैं। एंड दोस्तों इस किट में मिलता है आपको राउंड हेड फ्लैश के लिए एक स्नूट, जिससे आप अपने फ्लैश में यूज कर सकते हैं बिल्कुल डायरेक्शनल लाइट देने के लिए। जिस पॉइंट पे आप लाइट देना चाहते हैं, जिस राउंड पे आप लाइट देना चाहते हैं, उसके लिए आपको मिल जाता है इस किट के अंदर एक स्नूट। अब दोस्तों जब भी हम वेडिंग शूट में जाते हैं या प्री वेडिंग शूट में जाते हैं या किसी भी प्रकार के फोटो शूट में जाते हैं तो लाइट को डिफ्यूज करने के लिए हम एक स्पेशल डिफ्यूजर यूज करते हैं जिसको हम बोलते हैं डोम डिफ्यूजर। वह भी आपको इस किट के अंदर मिल जाता है। तो यहाँ पे मेरे पास ये है डोम डिफ्यूजर जो आपको इस किट के अंदर मिलता है। दोस्तों डोम डिफ्यूजर के अलावा एक और एसेसरीज है जो आपको लाइट को सॉफ्ट करने के काम आती है। और जब भी आप कोई राउंड हेड फ्लैश यूज करते हैं, ये जो डिफ्यूजर प्लेट है इसे आप लगा के अपनी लाइट को इजीली डिफ्यूज करके दे सकते हैं, यानी कि हार्ड लाइट को आप सॉफ्ट लाइट में इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं इस डिफ्यूजर प्लेट के थ्रू। एंड दोस्तों इसके अलावा इसकी नेक्स्ट एसेसरीज जो है आपका बाउंस कार्ड, जिसे आप यूज करके अपने किसी भी राउंड हेड फ्लैश में बाउंस करा सकते हैं इजीली। बाउंस कार्ड को यूज करने के लिए आपको इसमें मिलता है एक अलग से एडाप्टर, जिसे आप इस तरीके से लगाएंगे और इसमें आप अपने अपने बाउंस कार्ड को इस तरीके से फिट कर देंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने बाउंस कार्ड को यूज कर सकते हैं और किसी भी जगह पे आप फ्लैश को प्रॉपर वे पे बाउंस करा सकते हैं। एंड दोस्तों इस फिल्टर के साथ आपको एक और चीज मिलती है जिसको हम बोलते हैं हनीकॉम्ब ग्रिड। ये हनीकॉम्ब ग्रिड बहुत कमाल का होता है दोस्तों, और किसी भी लाइट को डायरेक्शनल तरीके से अगर आपको देना है, किसी पर्टिकुलर पेज पे देना है, तो ये हनीकॉम्ब ग्रिड आपके लिए बहुत काम का होता है। इसे भी आप इस तरीके से मैग्नेटिक होने के कारण इजी लगा के यूज कर सकते हैं। एंड दोस्तों इसके किट में आपको मिलता है इस तरीके से कलर फिल्टर। कलर फिल्टर का यूज आप सभी को पता है, जब भी आप कलर फिल्टर यूज करते हैं तो आप बैकग्राउंड को डिफरेंट करने के लिए या हेयर लाइट में डिफरेंट कलर देने के लिए या फिर एक कट लाइट देने के लिए इस तरीके के फिल्टर का यूज करते हैं, जिससे आप काफी अच्छा इफेक्ट पा सकते हैं अपने फोटो में। तो दोस्तों इतनी सारी एसेसरीज आपको मिलती है डिजिटेक के F B zero zero three kit में। एंड ये एक राउंड हेड फ्लैश के लिए आता है। तो यदि आपके पास कोई राउंड हेड फ्लैश है और उसे आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज करना चाहते हैं तो ये किट आपके लिए काफी कमाल का हो सकता है। आइए दोस्तों मैं इसके प्राइस की बात करता हूँ। यदि आप अमेज़न में जाएंगे तो इसकी प्राइस कुछ दो हजार रुपए के आसपास आती है, जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया है। यदि आपको ये किट काम का लगता है और आपको लगता है कि आप अपने फ्लैश फोटोग्राफी को एक नेक्स्ट लेवल तक लेके जाना चाहते हैं, कुछ इफेक्ट्स उसमें यूज करना चाहते हैं, तो ये किट आपके लिए काफी कमाल का हो सकता है। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाके आप इसे बाय कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आप अपने फ्लैश के लिए कौन सा किट यूज करते हैं और आप कौन सा फ्लैश यूज करते हैं ये भी आप हमें कमेंट करके बताइएगा, ताकि हम आने वाले वीडियोज में आपके पास जो अवेलेबल फ्लैश है, जो पास ऑलरेडी है, उससे रिलेटेड वीडियो बना के दे सके। दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कर दीजिएगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। आज का यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much, keep watching, bye bye.